मित्रों, ज्ञान दर्शन वन औषधि यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मित्रों, आज हम आपको कुछ औषधीय पौधों से परिचित कराएँगे, जिसमें से एक पौधा है तुलसी। तुलसी हमारे घरों में पूजनीय पौधा है। तुलसी को देवी स्थान माना गया है। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे के पास रात्रि में घी का दीपक जलाने से धन धान्य की वृद्धि होती है और सुख समृद्धि होती है। इसके साथ साथ औषधीय प्रयोग किया जाता है। तुलसी नेचुरल होती है, इम्यूनिटी बूस्ट करती है और विटामिन सी और जिंक से भरपूर होती है। सर्दी, खांसी, जुकाम में लाभदायक है, कैंसर रोधी है, त्वचा और बालों के लिए फ़ायदेमंद है, ओरल हेल्थ के लिए बेहतरीन माना गया है, तनाव थकान कम करता है, किडनी स्टोन में लाभदायक है। मित्रों, अगर हमारे चैनल में आप नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पुश करें ताकि हमारे द्वारा दी जा रही औषधीय जानकारी आप तक सुचारू रूप से प्राप्त होती रहे। मित्रों, यह तुलसी बहुत ही लाभदायक, बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है। इसका प्रयोग करें और लाभ लें। मित्रों, तुलसी के बारे में बहुत सी कहावतें हैं, मैं तुलसी तेरे आँगन की। मित्रों, इसमें एक पौधा है पुदीना। पुदीना आयुर्वेद के अनुसार पुदीना कफ और वात दोष को कम करता है, भूख बढ़ाता है। पुदीना का प्रयोग मल मूत्र संबंधी बीमारी और शारीरिक कमजोरी दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है। मित्रों, हैजे में पुदीने का बहुत ही उपयोग माना गया है। पुदीना पेचिश, बुखार, पेट के रोग, लीवर आदि को ठीक करने के लिए पुदीना उपयोगी माना गया है। पुदीना बहुत ही लाभदायक, बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है। इसको आप चटनी के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। पुदीने की चटनी बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ही लाभदायक मानी गई है। पुदीना अर्क बहुत ही फ़ायदेमंद है। पुदीना अर्क पेट दर्द में लाभदायक है। अर्क पुदीना आपको बाज़ार में बना बनाया मिल जाएगा। पुदीने का अर्क बहुत ही फ़ायदेमंद है। पुदीना वटी, पुदीने की गोलियाँ बनी बनाई मार्केट में मिलती हैं, जो पेट दर्द संबंधी तमाम विकारों में फ़ायदेमंद है। पुदीना बहुत लाभदायक है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। पुदीने को आप अपने घर में दैनिक जीवन में प्रयोग कर सकते हैं, अपने बाग बगीचे में लगाकर उपयोग ले सकते हैं। मित्रों, बहुत ही फ़ायदेमंद पुदीना। मेथी, मेथी के बारे में आपको जानकारी देंगे। मित्रों, मेथी का उपयोग सब्जी में प्रमुख मसाले के तौर पर किया जाता है। डाइजेशन में लाभप्रद है। मेथी में फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर मानी गई है, जो कब्ज, पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करने में मददगार मानी गई है। मेथी डायबिटीज़ के रोगियों के लिए मेथी रामबाण का कार्य करती है। मेथी के पत्तों की सब्ज़ी बहुत लाभदायक है। डायबिटीज़ के रोगियों को मेथी के पत्तों की सब्ज़ी खाने से शुगर लेवल कम होता है और डायबिटीज़ में आराम मिलता है। स्किन के लिए फ़ायदेमंद है मेथी, वज़न घटाने में फ़ायदेमंद है मेथी, हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद है मेथी, बालों के लिए बहुत ही लाभप्रद है मेथी, बहुत लाभदायक मानी गई है मेथी। मेथी हड्डी को मज़बूत करती है, इम्यून सिस्टम को बढ़ाती है, इम्यूनिटी को बढ़ाती है, शुगर लेवल को कम करती है। मेथी को आप अपने दैनिक जीवन में मेथी दाना, हरी मेथी कई रूपों में प्रयोग किया जाता है, सब्ज़ी में भी प्रयोग की जाती है, मेथी का साग भी खाया जाता है। मेथी को घर लाकर अपने बाग में उगाकर, अपने उद्यान में उगाकर लाभ ले सकते हैं। मित्रों, एक औषधीय पौधा है हरी धनिया। हरी धनिया बहुत ही लाभदायक, बहुत ही फ़ायदेमंद है। हरी धनिया में प्रोटीन, वसा, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल होते हैं। डायबिटीज़ के रोगियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है हरी धनिया। हरी धनिया ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, यह रामबाण औषध का कार्य करती है। एनीमिया में लाभदायक है हरी धनिया, पाचन शक्ति बढ़ाती है हरी धनिया, आँखों की रोशनी को बढ़ाता है हरी धनिया, कोलेस्ट्रॉल को कम करती है हरी धनिया। हरी धनिया स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। खाने में सलाद, सब्जी व सब्जी को सुगंध बढ़ाने का कार्य करती है हरी धनिया। हरी धनिया को आप चटनी के रूप में प्रयोग ले सकते हैं, सलाद के रूप में प्रयोग ले सकते हैं और सब्जी बनाकर उसके ऊपर महीन महीन बारीक काट कर उसके ऊपर सजावट के लिए भी हरी धनिया का प्रयोग किया जाता है। हरी धनिया बहुत ही फ़ायदेमंद प्रोटीन, वसा, फाइबर और कार्बोहाइड्रेट का मिनरल है। हरी धनिया को आप अपने खेतों, बागानों, बगीचों में उगाकर लाभ ले सकते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद है हरी धनिया। मित्रों, आपको हम बहुत ही एक आयुर्वेदिक औषध गिलोय के बारे में जानकारी देंगे। गिलोय बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ही लाभदायक औषधीय लता है। आयुर्वेद में गिलोय को अमृता कहा गया है। यह अमृत के समान गुणकारी औषधि है। अगर यह गिलोय जिस पेड़ पर चढ़ जाती है, उसके गुण गिलोय में आ जाते हैं। मित्रों, नीम की गिलोय बहुत ही शुभ, बहुत ही अच्छी मानी गई है। कहा जाता है कि जिस पेड़ पर गिलोय चढ़ती है, उसके गुण धर्म उसमें आ जाते हैं। गिलोय कई बीमारियों के काम आती है। बुखार में गिलोय का काढ़ा अति उत्तम माना गया है।
बुखार में अति उत्तम माना गया है। कहा गया है, एक कहावत है, गुर्च मिर्च पाढ़ी वैद्य की दाधक दाढ़ी। ये एक बहुत ही कहावत है, प्रचलित कहावत है। डेंगू बुखार में गिलोय का सेवन प्लेटलेट्स को कम होने पर किया जाता है, जिससे प्लेटलेट्स। मित्रों, हम आपको एलोवेरा के बारे में जानकारी देंगे। एलोवेरा बहुत ही फ़ायदेमंद औषधीय पौधा है। एलोवेरा को आप अपने घर में गमले में लगाकर लाभ ले सकते हैं। एलोवेरा खांसी जुकाम में लाभकारी है। एलोवेरा सिर दर्द में फ़ायदेमंद है। एलोवेरा कब्ज में लाभकारी है। आँखों के लिए फ़ायदेमंद है एलोवेरा। कान के लिए लाभदायक है एलोवेरा। एलोवेरा का जूस बहुत ही लाभदायक, बहुत ही फ़ायदेमंद है, जिसको जेल कहा जाता है। इसको स्किन रोग में सभी प्रकार के स्किन रोग ठीक हो जाते हैं। झाई, मुहासे, दाग धब्बे एलोवेरा के जेल जूस से ठीक हो जाते हैं। चेहरा ग्लो होता है और निखार आता है। ब्यूटी पार्लर में प्रयोग में लाया जाता है एलोवेरा। एलोवेरा को आप अपने घर में गमले में लगाकर एलोवेरा का लाभ ले सकते हैं। एलोवेरा बहुत ही लाभदायक, बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है, जो औषधीय पौधा है। इसको आप अपने घर में गमले में, आप अपने लान में लगाकर एलोवेरा का फ़ायदा ले सकते हैं। एलोवेरा बहुत ही लाभदायक, बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है मित्रों। इसको लगाकर आप लाभ ले सकते हैं मित्रों। ज्ञान दर्शन वन औषध में आप आप आज आपको औषधीय पौधों के बारे में जानकारी दी गई है। समय समय पर जो भी औषधीय प्राप्त होती रहेंगी, हम आप तक अपने विचार साझा करते रहेंगे। मित्रों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करें, बेल आइकन दबाएं, पुश करें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।